संजय सिंह जो ये कहा करते थे कि अखिलेश जी के पिताजी चोर हैं और इन पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए संसद में घुसने के लिए, पार्लियामेंट में घुसने के लिए, आज आप जाकर इनके साथ गठबंधन कर रहे हैं। जो संजय सिंह जो बात कर रहे हैं कि भाजपा मुक्त बनाएंगे, पहले आप दिल्ली को प्रदूषण मुक्त कर लीजिए, पहले आप दिल्ली का जो पानी है, जो यमुना है, उसे साफ कर दीजिए, तो हम अपना वोट bhartiya janta party की सरकार को ही देंगे। ये मुसलमान का इस बार का नारा है। हमें तुष्टिकरण जो Akhilesh Yadav, Kejriwal, ये गांधी परिवार, ये लोग जो करते आ रहे हैं, हमें इससे दूरी बनाना ही बेहतर लगता है। डंके की चोट पर कह रही हूँ, ये लिख के ले लीजिएगा और ये क्लिप दोबारा 2022 में आप चला दीजिएगा जिस दिन रिजल्ट आएंगे। भारतीय जनता बेहद बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश में सरकार बनाएगी और yogi adityanath जी मुख्यमंत्री होंगे।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। देखिए, Akhilesh Yadav जो कहा करते थे कि हम अकेले लड़ेंगे 2022 का चुनाव, और अब वही Akhilesh Yadav हर पार्टी के साथ गठबंधन करके आगे बढ़ना चाहते हैं, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, RLD हो या AIMIM पार्टी हो। अभी उनकी जो मीटिंग थी Jayant Chaudhary के साथ, वो काफी लंबी चली। इसके बाद, अ, संजय सिंह एक घंटा उनसे मीटिंग करके गए, जिसमें उन्होंने अपनी सीट्स भी डिस्कस की कि कितनी सीटें वो देंगे गठबंधन अगर करते हैं तो। Nighat Abbas जी इस वक्त मेरे साथ हैं। निगहत जी, अ, BJP को पीछे करने के लिए पुरजोर कोशिश कर रहे हैं Akhilesh Yadav जी, क्या लगता है उनके इन गठबंधन से फर्क पड़ेगा क्या चुनावों में?
देखिए, मेरा मानना यह है कि Akhilesh Yadav जी इस समय चुनाव की तैयारी नहीं कर रहे हैं। वो बेसिकली म्यूजिकल चेयर्स एक गेम होता है वो खेल रहे हैं, जो हर पार्टी के साथ वो खेलने में लगे हुए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि bhartiya janta party को या bhartiya janta party की जो सरकार है इस समय उत्तर प्रदेश में और केंद्र में, उसे इस चीज से कोई चिंता करने की जरूरत है या हमें कोई फर्क पड़ने वाला है। साफ जाहिर होता है कि जब आप म्यूजिकल चेयर्स खेलने लगते हैं ना, सीटों की अदला बदली करने लेते हैं और उस तरीके से करने ले, करने लगते हैं जिस तरीके से आपने कभी इमेजिन करने ही नहीं दिया था जनता को। कभी तो आप एक दूसरे के कंधे पर रखकर बंदूक चलाने की आज जो कोशिश कर रहे हैं, एक दूसरे को आप चोर और चक्का कहा जाता था। हम भूल गए कि जो पिछले चुनाव में आप लोगों ने हाथी को साइकिल की सैर कराई थी, उसके बावजूद आपको अपने मुंह की खानी पड़ी थी। अब ये हो रहा है कि एक बार आप ओवैसी के खिलाफ बोलते हैं, कभी ओवैसी आपके खिलाफ बोलते हैं और आज गठबंधन की बात हो रही है। कभी आप यादव यादव के वोट के लिए गाते हैं और आज जो आप माला जप रहे हैं वो चौधरी साहब के साथ मिलकर जाटों के वोट की जप रहे हैं। तो ये जो समीकरण है वोट का, आप देखिए कहीं ना कहीं इन लोगों ने सिर्फ माइनॉरिटी को टारगेट करने की कोशिश करी है, चाहे वो जाट समाज हो, चाहे वो मुस्लिम समुदाय हो, चाहे वो यादव समाज हो, लेकिन इन लोगों को और साथ ही साथ दलित लोग भी, क्योंकि हमने देखा था पिछले गठबंधन में इन्होंने क्या किया था। तो जो इन लोगों का पुराना पुराना चर्चित विषय आ रहा है ना, महाठगबंधन, ये वही अभी भी हो रहा है। इन्हें समझना पड़ेगा कि चुनाव लड़ने के लिए या किसी भी राज्य में सरकार बनाने के लिए आपको काम करने की जरूरत पड़ती है। और आपके पास तो Kejriwal की तरफ ये भी बहाना नहीं है कि हम उत्तर प्रदेश में कभी आए नहीं।
आप तो पांच साल यहाँ पर थे और उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश की जनता ने आपको जो मौका दिया था उसमें आप किस प्रकार विफल हुए थे, आप लोगों ने किस प्रकार गुंडागर्दी को बढ़ावा दिया था, ये हम भूलते नहीं हैं। आपकी खुद की पार्टी के कार्यकर्ता चोर चक्के निकले थे, हमें इस चीज को भूलना नहीं चाहिए। ये इस चीज को समझते हुए अगर आप चुनाव लड़ेंगे तो अपने आप को बेहतर करेंगे, ना कि म्यूजिकल चेयर्स खेलते हुए इन लोगों के साथ गठबंधन करने की कोशिश करेंगे जिनको आप कभी गुंडा कहा करते थे, चोरों चक्का कहा करते थे।
हम्म, संजय सिंह की अभी मुलाकात उनसे हुई है। संजय सिंह ने इंटरव्यू में बोला है कि हमें भाजपा मुक्त उत्तर प्रदेश बनाना है, इसलिए अब गठबंधन करके सरकार चलाएंगे। भाजपा मुक्त बना पाएंगे क्या उत्तर प्रदेश?
देखिए, bhartiya janta party की जो सरकार है, जो नीतियां हैं और जो संस्कृति है, ये हिंदुस्तान की जनता के दिल में बसती है और एक एक व्यक्ति ने इसको घोट के पिया है, क्योंकि हमने विकास की गति को, मोदी सरकार ने, माननीय मोदी जी ने विकास की गति को तेज करा है और उत्तर प्रदेश में मोदी जी के नेतृत्व में योगी जी ने इस गति को तेज करा है। तो जब जनता इस पकड़ को समझ लेती है ना, जब जनता विकास को समझ लेती है, तो हमें नहीं लगता कि हमें किसी और चीज से डरने की या सोचने की जरूरत है। उत्तर प्रदेश की जनता बिल्कुल अपना मन बना चुकी है कि 2022 में दोबारा से yogi adityanath जी यानी bhartiya janta party की सरकार वापस आने वाली है, क्योंकि इस गति को, इस विकास की गति को हम धीरे नहीं करना चाहते। जो संजय सिंह जो बात कर रहे हैं कि भाजपा मुक्त बनाएंगे, पहले आप दिल्ली को प्रदूषण मुक्त कर लीजिए, पहले आप दिल्ली का जो पानी है, जो यमुना है, उसे साफ कर दीजिए, पहले आपने कोविड, जो कोविड के समय जो आप कोरोना मुक्त करना चाहते थे वो आप कर नहीं पाए, तो ये जो मुक्त की बात आप कर रहे हैं, जो जगह आपको दी गई है ना जनता ने, आप पर भरोसा कर कर आपको सरकार बनाने का मौका दिया, आपको अपनी सराखों पर बिठाया, आपके झूठ को सच मानकर आपको गद्दी दे दी, उसके बावजूद आज आप झूठ बोल रहे हैं। आप जा जाकर गोवा में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में प्रचार कर रहे हैं और प्रचंड प्रचार हो रहा है, और ऐसा प्रचार जो हमने कभी नहीं देखा, जहां पर आपने दिल्ली की जनता का जो पैसा है वो सिर्फ और सिर्फ अपने पोस्टरों में और Kejriwal का चेहरा चमकाने में विफल कर दिया। Kejriwal जी जा जाकर बोल रहे हैं कि हम 18 साल से बड़ी जो महिलाएं हैं उनके अकाउंटों में ग्यारह सौ हजार रुपए देंगे हर महीने। मुझे बताइए इसका ब्लूप्रिंट क्या है? और अगर अगर आप ऐसा कर रहे थे तो आपने दिल्ली में क्यों नहीं करा? मुफ्त बिजली और मुफ्त पानी का जो आप झूठा नाटक ढिंढोरा पीट रहे हैं उत्तर प्रदेश में, पोस्टर्स लगा के तमाम एक्सप्रेसवे पर लगे हुए हैं, मुझे बताइए इस मुफ्त बिजली और मुफ्त पानी को आप उसी प्रकार देना चाहते हैं जिस प्रकार दिल्ली में दे रहे हैं कि मुफ्त पानी देंगे तो नाली का पानी देंगे और मुफ्त बिजली देंगे तो गरीब को झूठ बहकाएंगे और कहेंगे कि हम 200 यूनिट तक तो फ्री देंगे, पर अगर आपकी 201 आ गई तो हम 201 का चार्ज लगाएंगे। आप एक का चार्ज लगाइए ना। ये बहकावे में दिल्ली की जनता तो जरूर आ गई, पर अगर आपको लगता है कि वहां का एग्जाम्पल देखकर उत्तर प्रदेश की जनता, पंजाब की जनता भी आपके इस झूठ में आने वाली हैं तो आपको बहुत बड़ी गलतफहमी है। संजय सिंह जो ये कहा करते थे कि अखिलेश जी के पिताजी चोर हैं और इन पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए संसद में घुसने के लिए, पार्लियामेंट में घुसने के लिए, आज आप जाकर इनके साथ गठबंधन कर रहे हैं। अगर आप हाथ मिला रहे हैं तो ये तो वही बात हो गई, बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि एक बार थूकिएगा एक बार चाटिएगा।
हम्म।
इसको छोड़ दीजिए, जनता के विकास के लिए जो आपको राज्य दे दिया गया है वहां पर काम करिए और उस काम के एग्जाम्पल पर वोट मांगिएगा।
जी जी।
नए नए वादे तब करिएगा जब पुराने राज्यों में आपके काम और आपके जो जितने फरमान थे वो सारे पूरे हो गए हों।
जी निगत जी, कहा तो ये भी जा रहा है कि अगर Akhilesh Yadav जीत जाते हैं तो मुख्तार अंसारी को डिप्टी सीएम बना सकते हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
मुझे लगता है कि ऐसा हो भी सकता है।
हम्म।
जो व्यक्ति मुख्तार अंसारी जैसे व्यक्ति के लिए फूट फूट कर रो रहा हो, जिस व्यक्ति ने पैर से लेकर सर तक, सर से लेकर पांव तक सारा जोर लगा दिया हो कि किसी प्रकार मुख्तार, मुख्तार अंसारी का जो छवि है वो बेहतर हो जाए, मुझे लगता है वो कर भी सकते हैं।
हम्म। जी जी। हम्म।
और यही वजह है कि वो अपनी मुंह की खा रहे हैं।
हम्म।
और bhartiya janta party की सरकार छोड़िए, जनता छोड़िए, कार्यकर्ता छोड़िए, bhartiya janta party के जो आम लोग हैं ना वही आपको नहीं आने देंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई गैंगस्टर हमारे सर पर बैठे, हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान परस्त लोग हमारे सर पर बैठे, हम नहीं चाहते कि हमारे यहाँ पर खून खराबे करने वाले लोग हमारे सर पर बैठे।
हम्म। जी। हम्म।
यहाँ पर आज वो सरकार बैठेगी और वही सरकार बैठी है जिसने सिर्फ और सिर्फ जनता का सोचा और वो ज़मीनी स्तर से जुड़े हुए हैं।
हम्म।
काम बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप काम करते तो ज़रूर आपके पास मुद्दे होते।
बिल्कुल।
आपकी सरकार में हमने देखा था, महिलाओं ने देखा था कि किस प्रकार महिलाओं के साथ निरंतर अभद्र व्यवहार हो रहा था, कोई एफआईआर नहीं हो रही थी, चोरों चक्कों की तरह गुंडे घूम रहे थे, ईव टीजिंग के केस लगातार इस दिन में आ रहे थे।
हम्म।
लेकिन आज हम हर चौक पर, आप खुद आई हैं मनीषा जी, इस समय हम उत्तर प्रदेश में खड़े हैं, आप खुद आए हैं, आपने देखा कि हर चौक पर, हर गोल चक्कर पर यहाँ पर पुलिस तैनात है।
जी।
आज किसी व्यक्ति की हिम्मत नहीं है कि किसी महिला के साथ अभद्र व्यवहार कर दे। रात को जो महिला नाइट शिफ्ट की ड्यूटी करती है, अलग-अलग जॉब्स होती है जिसमें नाइट शिफ्ट भी होती है, पहले बाहर औरत तो छोड़ो, आदमी को भी पाँव, पाँव निकालने अगर निकालना पड़ता था उत्तर प्रदेश में 10 बजे के बाद घर से, तो डर लगता था कि कहीं ऐसा ना हो हमारे साथ लूटपाट हो जाए।
जी जी।
लेकिन आज वो नहीं है।
हम्म।
स्ट्रीट लाइटिंग हो, कैमरा हो, पुलिस हो, सुरक्षा हो, हर चीज में अव्वल दर्जे पर उत्तर प्रदेश है।
जी।
और उसी रोल, उसी मॉडल को देखते हुए आगे भी 2022 में हम चलते रहेंगे, भाजपा की सरकार में रहेंगे।
हम्म, क्या लगता है आपको मुख्तार अंसारी या उसके भाई को सपा में जगह देना, लगता है वो एक माइनॉरिटी जो अ, मुस्लिमों को माना जाता है उत्तर प्रदेश में, क्या उनके वोट्स खींच पाएंगे अपनी तरफ?
देखिए, मुसलमान, हिंदुस्तानी मुसलमान बेहद समझदार हैं।
हम्म।
एक समय था बरगलाए, एक समय था आपने बेवकूफ़ बनाया और हमारे कंधे पर बंदूक रखकर चलाई और आपको लगा कि नहीं ये हमारा वोट बैंक है, अब इसको बहका के फुसला के हम अपनी राजनीति करते हैं।
हम्म। जी।
पर आज जब हम ये देख रहे हैं ना कि bhartiya janta party की सरकार ने निरंतर हमें बिना भेदभाव के हमें हमारा हक दिया, जो हिंदुओं को मिला वही, वही मुसलमानों को मिला, बिना अपीजमेंट के, बिना तुष्टिकरण के, बिना जाति और धर्म का की बात करे हुए, इक्वालिटी से हमें मिला।
जी। हम्म।
तो आज हम उसी राह पर चलना चाहते हैं और यहाँ का मुसलमान जो उत्तर प्रदेश का मुसलमान है उसने अपनी समझदारी 2019 के लोकसभा चुनाव में ही दिखा दी थी, जब भारी भीड़ में उमड़कर मुसलमान महिलाओं ने मोदी सरकार के लिए मतदान दिया था और मोदी सरकार को जिताने में और मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने में बहुत बड़ा योगदान मुसलमानों का भी रहा। अब वही, वही सेम चीज़ हम दोबारा कहते हैं ना, इतिहास दोहराएगा, वही 2019 का इतिहास 2022 में दोहराने वाला है। और मेरा जो समुदाय है, जो मुसलमान समुदाय है, वो दोबारा bhartiya janta party की सरकार को मतदान देगा, वोट देगा, अपनी खुशी से देगा, क्योंकि हमें तुष्टिकरण नहीं चाहिए, हमें विकास चाहिए। अगर हमारे लिए काम हो रहा है तो हम अपना वोट bhartiya janta party की सरकार को ही देंगे। ये मुसलमान का इस बार का नारा है। हमें तुष्टिकरण जो Akhilesh Yadav, Kejriwal, ये गांधी परिवार, ये लोग जो करते आ रहे हैं, हमें इससे दूरी बनाना ही बेहतर लगता है।
Rahul Gandhi और अखिलेश जी का जो गठबंधन था फेल हुआ, नौजवानों का गठबंधन माना जा रहा था। अब Jayant Chaudhary और Akhilesh Yadav ये भी नौजवानों का गठबंधन। पढ़े लिखे हैं Akhilesh Yadav और बोल रहे हैं कि मैं इस गठबंधन से हरा दूंगा yogi adityanath को, क्योंकि उन्हें ना तो लैपटॉप चलाने आता ना तो मोबाइल चलाने आता।
ऐसे कौन से पढ़े लिखे होते हैं जो गुंडागर्दी करते हैं? हम भूल गए क्या गेस्ट हाउस कांड? ऐसी कौन सी पार्टी के पढ़े लिखे नेता होते हैं जो गेस्ट हाउस कांड करा देते हैं? ऐसे कौन से पढ़े लिखे होते हैं जिन पर, माफ करिएगा बुरा लगता है बोलते पर, टोटी चोर का आरोप लग जाता है। ऐसे कौन से पढ़े लिखे होते हैं जो भ्रष्टाचार करते रहते हैं? बिल्कुल पढ़े लिखे हैं, भ्रष्टाचार करने के लिए पढ़े लिखे हैं, बिल्कुल पढ़े लिखे हैं। अधिकारियों को, जितने भी पुलिसकर्मी हैं, अधिकारियों को दबाने के लिए पढ़े लिखे हैं, बिल्कुल पढ़े लिखे हैं कि महिलाओं की सुरक्षा के बारे में नहीं सोचना, लिखत में सब करना है लेकिन कुछ करतब नहीं दिखाना। सिर्फ कहते हैं ना, action speaks louder than words. तो आपके शब्द जरूर रहते हैं क्योंकि आप पढ़े लिखे हैं, लेकिन आपके एक्शंस नहीं रहते। जहां तक लैपटॉप और फोन की बात हो गई तो एक बार सामने सामने बैठकर बात कर लीजिएगा yogi adityanath जी से, तो आपको पता चल जाएगा कि आप कितने समझदार हैं और योगी जी कितने समझदार हैं। उनकी समझदारी के बारे में हमें यहाँ पर जस्टिफिकेशन देने की ज़रूरत नहीं है। वो जनता जानती है, जनता ने देखा है, वो जनता के लिए काम कर रहे हैं, वो जनता के सेवक हैं। जनता ने उन्हें माना है, जनता ने उन्हें जहां वो हैं वहां बिठाया है, उस काम से जनता खुश है। बस वही चाहिए। वो पढ़ा लिखा इंसान हमें बहुत है जो हमारी जनता को खुश रख रहा हो और जनता से किए हुए वादे पूरे कर रहा हो।
हम्म, तो Akhilesh Yadav हर बार साधु संतों पर वार करते हैं, उसमें वो yogi adityanath को भी गिनते हैं कि साधु संत सिर्फ चिलम फूकने के लिए ही आ, माने जाते हैं, मतलब जो उनका एक रूप है वो चिलम फूकने के लिए माना जाता है, और उनमें वो yogi adityanath को भी काउंट कर देते हैं कि उनको कुछ आता नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है। तो क्या ये सब बयानबाजी से आपको क्या लगता है कि लोगों को अपनी तरफ खींच कर जीत पाएंगे?
किस लोग, किस व्यक्ति को, किस समुदाय को, कौन से लोगों को खींचना चाहते हैं आप इस प्रकार की बातें करके जहां पर आप हिंदू समाज को ठेस पहुंचा देते हो? ये कौन सी जनता है जो आपको वोट देगी क्योंकि आपने हिंदू समाज के दिल पर ठेस पहुंचा दिया? ऐसे कोई लोग नहीं है, ये भ्रम में जी रहे हैं। कह रहे हैं ना, एक बबल चल रहा है इनके दिमाग में, एक फॉग, धुंधलापन चल रहा है कि इस प्रकार की बयानबाजी से ये उत्तर प्रदेश की जनता का दिल जीत लेंगे। नहीं, आप पहले ही जनता की नजरों में गिर चुके हैं और गिर रहे हैं, और पैरों तले जमीन आपकी उस दिन खिसक जाएगी जिस दिन 2022 चुनाव का आप लोगों के पास रिजल्ट आ जाएगा। इस तरह की बयानबाजी से मैं तो कहूँगी आपको बचना चाहिए, ये मेरी निजी सलाह है आपको। कुछ सीटें जो आप, जिन पे आप लड़ते हो, बहुत आप खुद लड़ते हो, आपकी बेगम साहिबा लड़ती हैं, आपके परिवार में और भी कुछ लोग लड़ते हैं, अगर वो भी सीटें बचाना चाहते हैं ना, आपको लगता है कि हाँ मैं अपनी सीट तो बचा लूं, तो इस प्रकार के बयानबाजी करना बंद कर दीजिए, क्योंकि जनता बहुत समझदार है और जनता को इस प्रकार के बयान पसंद नहीं है। आप हिंदुओं को ठेस पहुंचाएंगे तो ये मत सोचिएगा कि मुसलमान या किसी और समुदाय को आप खुश कर देंगे, क्योंकि ये भाईचारे की राजनीति आप करेंगे ना तभी आपके लिए बेहतर रहेगा।
हम्म, हम्म। जी।
भाईचारा है हिंदुस्तान के लोगों में आपस में, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई जैन बौद्ध पारसी एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, इन्हें बांटने की कोशिश मत करिए।
जी।
अगर आप मुसलमान को गलत कहेंगे तो हिंदू को ठेस पहुंचेगी और हिंदू को गलत कहेंगे तो मुसलमान को ठेस पहुंचेगी।
हम्म।
तो इससे अगर आपको लग रहा है कि तुष्टिकरण की राजनीति करके आप वोट हासिल कर लेंगे तो बहुत बड़ी गलतफहमी है।
हम्म, आखिरी सवाल मेरा निगत जी, ये जो गठबंधन हो रहे हैं, BJP को खतरा हो सकता है क्या? BJP भी आगे गठबंधन का सोच सकती है किसी पार्टी के साथ?
देखिए, पूरे जितने भी हमने अभी चर्चा करी, मुझे लगता ही नहीं कि आपको कहीं भी ऐसा लगा हो कि bhartiya janta party को डरने की ज़रूरत है या हमें गठबंधन करने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
नहीं, हमारा गठबंधन सिर्फ एक जगह है, वो है उत्तर प्रदेश की हिंदुस्तान की जनता से।
हम्म। जी।
वो गठबंधन अगर मजबूत है ना तो हमें यहाँ अगले बगले झांकने की ज़रूरत नहीं है, जो इस समय Akhilesh Yadav और Kejriwal साहब और बाकी गांधी परिवार कर रहा है।
जी, जी।
अगर ये काम हमें करना होता तो हम बहुत पहले कर चुके होते। हमारा गठबंधन जनता के साथ विकास के रूप में हो चुका है, जनता हमसे खुश है, हम जनता से खुश हैं।
जी। जी।
इससे बेहतर और कोई स्थिति हो नहीं सकती, इसलिए ना हमें किसी का डर है। और डंके की चोट पर कह रही हूँ, ये लिख के ले लीजिएगा और ये क्लिप दोबारा 2022 में आप चला दीजिएगा जिस दिन रिजल्ट आएंगे।
हम्म।
bhartiya janta party की सरकार बेहद बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश में सरकार बनाएगी और yogi adityanath जी मुख्यमंत्री होंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये थे हमारे साथ Nighat Abbas जी। अ, इन्होंने हमें बताया जिस तरीके से गठबंधन अभी कर रहे हैं Akhilesh Yadav, कितने भी गठबंधन कर ले, जैसे फेल हुए थे और बुआ और बबुआ का जो गठबंधन था वो फेल हुआ था, इस बार ये जो गठबंधन कर रहे हैं Jayant Chaudhary और आम आदमी पार्टी के साथ, वो भी फेल ही होगा। आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।